शुरू करेंगे दोस्तों इस वीडियो को और बात करेंगे आज के जो दो की रिजल्ट क्वार्टर थ्री के आए हैं। सबसे पहला है HDFC Bank का क्वार्टर थ्री के जो भी बिजनेस अपडेट है वो यहाँ पे आ चुका है, ऑफिशियली अनाउंस हो चुके हैं। उसके अलावा Avenue Supermart यानी कि डी मार्ट, तो डी मार्ट का भी दोस्तों आज के दिन क्वार्टर थ्री का बिजनेस जो है वो अपडेट हो चुका है। तो उसी को दोस्तों हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। HDFC Bank का दोस्तों अगर हम अभी का लेवल देखें तो सोलह सौ एक रुपये का अभी का लेवल जो है इसका चल रहा है। और शेयर के हाई की दोस्तों बात करें तो शेयर ने जो है अपना सत्रह सौ रुपये का आसपास का एक हाई जो है लगाया हुआ है, ठीक है। सत्रह सौ से ऊपर ये शेयर हमें जाते हुए दिखा है। उसके अलावा अभी जो है जैसे मैंने बताया सोलह सौ रुपये का लेवल है। टारगेट दोस्तों क्या रखे हैं, ब्रोकर रिसर्च के बाद जो टारगेट सामने आया है वो टारगेट दोस्तों अट्ठारह सौ रुपये के आसपास का है, ठीक है। यानी कि दो सौ रुपये की गुंजाइश अभी भी इस शेयर में आगे जाने की है। तो ठीक है, डिस्कस करते हैं इसके क्वार्टर थ्री के बिजनेस अपडेट को। तो दोस्तों समझने की कोशिश कीजिएगा। HDFC Bank Q three net profit rises nineteen point nine percent to R S twelve thousand six ninety eight crore, assets quality stable, ठीक है। मतलब समझिए इसका कि जो प्रॉफिट राइज हुआ है बीस परसेंट के आसपास प्रॉफिट राइज होते हुए हमें देखने को मिला है और राइज होकर दोस्तों कितना पहुंच गया, बारह हज़ार छः सौ अट्ठानवे। उसके अलावा जो है यहाँ पे HDFC Bank Q three result consolidated advance grew nineteen point two percent year on year to R S fifteen point six three lakh crore in quarter three financial year, ये है twenty third from R S thirteen point twelve lakh crore in quarter three financial year twenty two, ठीक है। उसके अलावा जैसे मैंने बताया यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो उन्नीस परसेंट का जंप है नेट प्रॉफिट में ईयरली बेसिस पे, ठीक है। यानी कि इसी क्वार्टर में दो हज़ार बाईस में जो है उसके वहाँ से कैलकुलेट किया गया है, वहाँ से ये बीस परसेंट का जंप है और बारह हज़ार छः सौ अट्ठानवे करोड़ का नेट प्रॉफिट जो है दोस्तों हमें देखने को इसका मिल रहा है। उसके अलावा जो कंसोलिडेटेड एडवांस है वो ग्रो हुए हैं दोस्तों उन्नीस दशमलव दो परसेंट के आसपास ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, पंद्रह पॉइंट तिरसठ लाख करोड़, ठीक है। और पिछले साल इसी क्वार्टर में कितना था, तेरह लाख, तेरह लाख बारह हज़ार करोड़, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों जैसा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, meanwhile stand alone net profit of came in at R S यहाँ पे बारह हज़ार दो सौ उनहत्तर सॉरी सॉरी उनसठ point five crore, an increase of eighteen point five percent from same quarter of the corresponding year, ठीक है। यानी कि पिछले क्वार्टर से जो है अट्ठारह परसेंट जो है हमें बढ़ता हुआ नजर आया है। उसके अलावा दोस्तों जो एस्टीमेट था, एस्टीमेट ग्यारह हज़ार सात सौ चौवन करोड़ का यहाँ पे देखने को मिला था, ठीक है।
और जो नेट इंटरेस्ट इनकम है, ठीक है, वो गिर हुई है 25 परसेंट के आसपास ईयरली बेसिस पे। आर एस कितना बाईस हज़ार नौ सौ सतासी करोड़ फ्रॉम कितना है अट्ठारह हज़ार चार सौ तैंतालीस करोड़ जो थी क्वार्टर थ्री फाइनेंशियल ईयर 2022 में, ठीक है। Core net interest margin came in at 4.1 percent of on total assets, ठीक है। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये जो रिजल्ट आया है एच डी एफ सी बैंक का, ये एक मतलब जो एक्सपेक्टेशन थी मार्केट की, उसको एक्सपेक्टेशन को यहाँ पे बीट किया है। उससे जो है दोस्तों मतलब एक जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी उस उससे बेहतर जो है H D F C bank ने क्वार्टरली रिजल्ट में परफॉर्म करके दिखाया है। उसके अलावा दोस्तों क्या कुछ इसका शेयर का लेवल चल रहा है, तो शेयर दोस्तों अगर हम देखें तो इस लेवल पे बार बार जो है टिक करता हुआ हमें दिख रहा है। यहाँ पे इसका जो है दोस्तों रेसिस्टेंट देखने को मिल रहा है। अभी तो फिलहाल दोस्तों सोलह सौ रुपये का इसका लेवल चल रहा है। और अगर इसकी दोस्तों मैं सपोर्ट की बात करूं तो इंस्टेंट सपोर्ट सपोर्ट जो है दोस्तों इसकी इस वाली को मान सकते हैं, ये जो इसने यहाँ पे अभी गिरावट के समय में लगाया है। हालांकि पंद्रह सौ रुपये में सपोर्ट स्ट्रॉन्ग देखने को मिलती है। उसके अलावा जो एकदम एक तगड़ी सपोर्ट देखने को मिलती है तेरह सौ इकसठ रुपये की एक तगड़ी सपोर्ट हमें इसकी देखने को मिलती है। उससे भी नीचे चले जाएँ तो फिर यहाँ पे 1250 के आसपास हमें जो है एक बेहतरीन सपोर्ट इसकी शेयर की और जो है देखने को मिल जाती है। कुल मिला के दोस्तों जो ये क्वार्टर थ्री का जो अपडेट आया है ये शानदार एक अपडेट है। और शेयर तो आप जानते होंगे कमाल का शेयर है, ठीक है। नंबर वन जो है बैंक है, अपने जो बैंकिंग सेक्टर का टॉप बैंक है। और H D F C bank आप जानते होंगे बैंकिंग सिस्टम भी काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। और एक चीज़ और मैं बता दूं, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट दोस्तों जो क्रेडिट कार्ड है वो दोस्तों H D F C bank के ही हैं। मतलब सबसे ज़्यादा कस्टमर जो किसी कंपनी के क्रेडिट कार्ड होल्डर हैं वो H D F C bank के ही हैं। तो आप समझ सकते हैं कितना तगड़ा जो है इसका मैनेजमेंट है, चाहे वो बैंक से रिलेटेड हो या फिर H D F C bank के क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या उस उस सिस्टम से जो है रिलेटेड हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिएगा, ये है क्वार्टर थ्री, यानी कि क्वार्टर थ्री फाइनेंशियल ईयर दो एक साल पहले का डेटा। तो एक साल पहले कितना जो नेट प्रॉफिट था दस हज़ार तीन सौ बयालीस करोड़। उसके बाद फोर्थ क्वार्टर में 2022 के यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे जो है माइनस होता हुआ थोड़ा सा देखने को मिलता है नेट प्रॉफिट दस हज़ार पचपन करोड़ के आसपास। उसके अलावा 2023 फाइनेंशियल ईयर का जो पहला क्वार्टर था वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिप हमें प्रॉफिट में देखने को मिल रहा था। उसी वजह से शेयर हमें जो है दोस्तों शेयर में जो है डिक्लाइन हमें देखने को मिल रहा था, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करें उसके बाद से दोस्तों शेयर ने काफ़ी अच्छा एक तगड़ा कमबैक हमें करके दिया है। जो इससे पिछला क्वार्टर था सितंबर 2022 का, ठीक है, वहाँ पे हमें जो है दस हज़ार छः सौ छः करोड़ का नेट प्रॉफिट जो है दोस्तों प्राप्त हुआ था। और अभी के समय में दोस्तों क्या शानदार इसने परफॉर्मेंस बैंक ने हमें करके दिया है दिसंबर 2022 के क्वार्टर में बारह हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ का नेट प्रॉफिट जो है दोस्तों हमें आ, मतलब प्रोवाइड करके दिया है।
और मैं समझता हूँ दोस्तों कि शेयर ने जिस तरह के कमाल के नंबर्स हमारे सामने रखे हैं और उसी तरह शेयर भी जो है कमाल अपने चार्ट पे हमें देखने को मिल सकता है। चार्ट इसका शेयर का हमें ऊपर की तरफ जाता हुआ देखने को मिल सकता है। जो सत्रह सौ रुपये के आसपास का रेसिस्टेंट बन रहा है उसको जो है दोस्तों बहुत जल्दी ये ब्रेक करता हुआ यहाँ पे नज़र आ सकता है। और शेयर जो है जैसे कि टारगेट इसका प्री डिसाइडेड है ब्रोकर रिसर्च के बाद अट्ठारह सौ रुपये का, उसके पार जाता हुआ शेयर जो है दोस्तों हमें देखने को मिल सकता है। तो जो भी दोस्तों इंटरेस्टेड हैं बाई करने में तो वो जो है आराम के साथ इसको दोस्तों अभी के समय में बाई कर सकते हैं। और जो पहले से इन्वेस्टर हैं, काफ़ी लोग ऐसे होंगे जो पहले से इन्वेस्टर हैं, आराम से होल्ड करें दोस्तों। और लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी शानदार मतलब बैंक है, अगर लॉन्ग लॉन्ग टर्म के लिए भी आप अगर होल्ड करते हैं, और लॉन्ग टर्म नहीं तो शॉर्ट टर्म के लिए भी अगर होल्ड करते हैं, क्योंकि बैंक बेसिकली दोस्तों शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, अपना दो तीन साल रखो और अपना प्रॉफिट बुक करो और फिर से जो है जब मौका मिले तो फिर से जो है उसमें एंटर हो जाओ। तो होल्ड करके रखें और जब तक जो है टारगेट आपका अचीव ना कर ले और जब तक जो है दोस्तों एच डी एफ सी और HDFC Bank का मर्जर ना हो जाए तब तक जो है दोस्तों इस शेयर को आराम के साथ होल्ड करके रखें। उसके अलावा दोस्तों आगे हम डिस्कस करेंगे अवेन्यू सुपर मार्ट को। तो जो मतलब मार्केट का प्री मार्केट अपडेट जो आया था डी मार्ट का, उसकी वजह से शेयर हमें थोड़ा सा यहाँ पे डिप करता हुआ देखने को मिला था। इसमें छप्पन रुपये का करेक्शन जो है फ्राइडे के दिन हमें देखने को मिला था। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ पिछले छः महीने में देखूँ तो छः महीने में दोस्तों लगभग दो परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिलेगी। पैंतीस सौ रुपये पैंतालीस सौ रुपये का हमें एक लेवल इसका देखने को मिलेगा। और लो की बात करूँ तो लो लगभग इतने रुपए का ही, जितने रुपए का भी लेवल चल रहा है उतने रुपए का ही लो हमें इस शेयर का देखने को मिलेगा। एक साल के लेवल पे अगर बात करें तो शेयर जो है हाईएस्ट हमें इसका जो है लगभग पैंतालीस सौ रुपये के आसपास का ही देखने को मिल रहा है। ठीक है, पाँच साल के चार्ट में अगर देखें तो यहाँ पे तिरपन सौ रुपये का मुझे एक लेवल दिख रहा है। और जहाँ तक दोस्तों मुझे ध्यान है शेयर जो है मेरे ख्याल से छियालीस सौ रुपये का इसका लो है, अगर सॉरी छियालीस सौ रुपये का इसका हाई देखने को मिल रहा है। और अगर ऑल टाइम हाई की बात करें तो तिरपन सौ रुपये के ऊपर शेयर में जाता हुआ भी दिखा है। तो यानी कि काफ़ी ज़्यादा करेक्शन पे दोस्तों शेयर हमें अवेलेबल है। उसके बावजूद जो है दोस्तों पिछले पाँच साल में इसने जो है अपने इन्वेस्टर का पैसा दो गुने से ज़्यादा करके दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा ये जो है ग्रोथ वाला शेयर है, कितना कमाल का जो है ये शेयर है। ठीक है, इसके जो है दोस्तों इसका जो भी बिजनेस अपडेट है उसको उस पर जो है एक बार नज़र मार लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों समझने की कोशिश कीजिएगा, पढ़ के आपको अच्छा लग रहा होगा। DMart Q three profit rises six point six percent to R S पाँच सौ नब्बे करोड़, रेवेन्यू ऑफ पच्चीस परसेंट। लेकिन दोस्तों आपको ये पढ़ के तो अच्छा लग रहा होगा कि प्रॉफिट राइज हुआ है, बट मार्केट की जो एक्सपेक्टेशन थी उसको ये, ये जो है यहाँ पे नेट प्रॉफिट उसको बीट नहीं कर पाया है। रेवेन्यू जो है उतना ही प्राप्त हुआ है जितनी मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन नेट प्रॉफिट कहीं ना कहीं जो है एक्सपेक्टेशन को बीट नहीं कर पाया है, उसके इक्वल जो है नहीं रह पाया है। ठीक है, यहाँ पे जो भी है मैं बताऊँ आपको, Total revenue for the October December quarter stood at ग्यारह हज़ार छः सौ उनहत्तर करोड़ कंपेयर टू नौ हज़ार दो सौ अट्ठारह crore in the year ago period. यानी कि ईयर एगो पीरियड मतलब पिछले साल इसी क्वार्टर में कितना था, नौ हज़ार दो सौ अट्ठारह था, और अभी कितना है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ उनहत्तर करोड़ का हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके अलावा कंपनी का बिजनेस तो सबको पता है, रिटेल वाला बिजनेस है, डी मार्ट, अपने इनके कई सारे वो भी सुने होंगे आउटलेट, यानी कि मॉल्स वगैरह, छोटे छोटे, छोटे नहीं काफ़ी बड़े बड़े। तो इसका दोस्तों दूसरा नाम भी एवेन्यू सुपर मार्ट के नाम से भी लोग इसको जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिक्स परसेंट का राइज इनके कंसोलिडेट टैक्स के बाद जो भी प्रॉफिट है उसमें देखने को मिला है, और 590 करोड़ का जो है हुआ है दिसंबर 2022 में। और पिछले साल इसी क्वार्टर में पाँच सौ तिरपन करोड़ का हमें जो है देखने को मिला था, ठीक है। और अगर देखें तो इनकम, जैसे मैंने बताया इनकम कितनी है उसको मैं पहले ही बता चुका हूँ, 25% का इंक्रीज इनकम में हुआ है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम देखें तो एस्टीमेट कितना था, ठीक है, यहाँ पे एस्टीमेट मार्केट का जो एस्टीमेट था छः हज़ार सॉरी छः सौ छियालीस करोड़ का जो है यहाँ पे एस्टीमेट था, लेकिन रेवेन्यू कितना हुआ दोस्तों, सिर्फ 590 करोड़। तो ये दोस्तों इस चीज़ को ज़्यादा लाइटली लेने की ज़रूरत नहीं है। इसकी वजह से मुझे लगता है कि मंडे के दिन, क्योंकि दोस्तों होता ये है कि अगर शेयर अच्छा भी करे तो वो सिर्फ या तो एक परसेंट, एक, एक दो परसेंट चढ़ेगा उतरेगा, लेकिन जहाँ पे थोड़ी सी भी कमी रह जाए शेयर में वहाँ पे बहुत बड़ी गिरावट, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच परसेंट की गिरावट जो है कभी-कभी हमें शेयर में देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि इसमें जो है हमें मंडे के दिन इसमें सेलिंग हमें देखने को मिले और शेयर हमें जो है दोस्तों गिरता हुआ नज़र आए। नंबर्स हालांकि दोस्तों अच्छे आए हैं ऐसे समय में भी, लेकिन मार्केट की जो एक्सपेक्टेशन था उसको जो है दोस्तों ये बीट नहीं कर पाए हैं नंबर, तो शेयर हमें जो है दोस्तों हो सकता है गिरता हुआ देखने को मिले। लेवल दोस्तों क्या चल रहा है शेयर का, मैं बताऊं आपको, अड़तीस सौ पैंतालीस रुपये की हमें सपोर्ट देखने को मिल रही है, उसी के आसपास दोस्तों शेयर अभी हमें ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। ब्लू कलर में आपको जो है चमक रहा होगा, और जो रेड कलर में है अड़तीस सौ तिरसठ उतने रुपये का प्राइस दोस्तों अभी मार्केट में इसका चल रहा है। उसके अलावा जो एक तगड़ी सपोर्ट इसकी हमें देखने को मिलती है इकतीस सौ अट्ठावन रुपये के आसपास, ठीक है। वहीं जैसा मैंने बताया जुलाई से, जुलाई 2021 से काफ़ी तगड़ा परफॉर्म इस शेयर ने किया था। दो हज़ार, सॉरी ये 2021 से 2022 के बीच में काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस शेयर ने दिया था। छः हज़ार रुपये तक शेयर हमें जो है दोस्तों जाता हुआ देखने को मिला था। उसके बाद जो है जो दोस्तों गिरावट आई है, मतलब आप ये समझिए पचास परसेंट का करेक्शन शेयर में जो है हमें देखने को मिल रहा था। हालांकि अभी नीचे के लो से लगभग तीस परसेंट दोस्तों ऊपर ये शेयर चढ़ चुका है, पच्चीस से तीस परसेंट शेयर जो है अपना आ, वो कर चुका है।
फिर भी अपने ऊपर के लेवल से अभी भी काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट पे हमें अवेलेबल है। और कितना डिस्काउंट है लगभग दोस्तों आ, मेरे ख्याल से इसमें चालीस परसेंट का डिस्काउंट दोस्तों अभी भी हमें अवेलेबल इस शेयर में देखने को मिलता है। कंपनी कमाल की है, शानदार कंपनी का मैनेजमेंट है और बिजनेस आप जानते हैं रिटेल बिजनेस करती है कंपनी, ठीक है। और जिस तरह से जो है दोस्तों जैसे जैसे डिमांड इंक्रीज होगी, ठीक है ना, बेसिकली कंपनी की जो डिमांड रही थी दोस्तों जो पिछला क्वार्टर था, ठीक है, पिछला क्वार्टर सॉरी यही क्वार्टर जो था नवंबर और अक्टूबर नवंबर में काफ़ी शानदार डिमांड हमें देखने को मिली थी, क्योंकि आप जानते हैं फेस्टिवल वाला सीजन था। उसके बाद से दोस्तों डिमांड जो है काफ़ी ज़्यादा कम हो गई थी, जिस वजह से इनके नंबर थोड़े से ख़राब आते हुए हमें नेट प्रॉफिट में देखने को मिला है, ठीक है। नेट प्रॉफिट जो थोड़ा सा हमें मार्केट की जो एक्सपेक्टेशन है उसको बीट करता हुआ हमें नहीं दिखा है। फिर भी दोस्तों मेरा ये मानना है अगर यहाँ से और भी गिरावट हो जाए, ये जो अड़तीस सौ पैंतालीस रुपये की सपोर्ट है, ठीक है, इसको शेयर बीट मतलब ब्रेक करता हुआ नज़र आ सकता है। और अगर कितना भी नीचे जाए, मंडे को अगर आपको लगे कि बाई करना करने का मौका है तो बाई शेयर में दोस्तों ज़रूर कीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना दोस्तों मत भूलिएगा।